गाइस आज के इस वीडियो में हम फ्यूचर टेंस को पूरे डिटेल में जानने वाले हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर हम सिंपल फ्यूचर की बात करें तो वहाँ पर हम विल का यूज़ करते हैं, फ्यूचर कॉन्टिन्यूस की बात करें तो will be का यूज़ करते हैं, फ्यूचर परफेक्ट में will have का यूज़ करते हैं और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में will have been का यूज़ करते हैं। लेकिन बहुत कंफ्यूजन तब होती है कि हम गा गे वाले सेंटेंस में विल का भी यूज़ करते हैं और गा गे वाले सेंटेंस में हम Would का भी यूज़ करते हैं। तो दिक्कत ये आ जाती है कि विल का यूज़ कहाँ करें और Would का यूज़ कहाँ करें। तो आज के इस वीडियो में हम विल और Would पे ही डिस्कशन करने वाले हैं कि विल का यूज़ हम किस तरह के सेंटेंसेस में करेंगे और Would का यूज़ हम किस तरह के सेंटेंसेस में करेंगे। फोर टेंसेस होते हैं फ्यूचर के, simple, continuous, perfect and perfect continuous. चारों में हम विल का भी यूजेस देखने वाले हैं और Would के भी यूजेस को देखने वाले हैं कि किस तरह के सेंटेंसेस में इनका यूज़ किया जाता है और उसमें मेन वर्ब कौन, उसमें मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फ्यूचर टेंस पर जड़ से खत्म करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं विल का यूज हम सिंपल फ्यूचर में करते हैं, will plus verb का फर्स्ट फॉर्म। ये हम किस तरह के सेंटेंस में करेंगे? सिंपल फ्यूचर की बात करते हैं तब उसमें हम विल का यूज करते हैं वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। इसके हिंदी मीनिंग क्या होता है? हिंदी मीनिंग होता है इसके सेंटेंस के लास्ट में गा, गे या गी देखने को मिलता है। मतलब वो तुमसे कल मिलेगा, वो जाएगा, वो पढ़ेगा, वो कल आएगा। तो ऐसे वाले सेंटेंस जिनके लास्ट में गा गे गी आते हैं ना, उनमें हम क्या यूज करते हैं? Will plus verb के फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। तो चलिए पहले हम will plus verb के फर्स्ट फॉर्म के कुछ सेंटेंसेस को देख लेते हैं, देन हम Would Would प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के कॉन्सेप्ट में आएंगे। तो will plus verb के फर्स्ट फॉर्म का यूज हम देखेंगे। जैसे हमारा सेंटेंस कैसा रहेगा, मैं अभ्यास करूंगी। यहाँ पे बहुत ही सिंपल होते हैं, सिंपल फ्यूचर का सेंटेंसेस बहुत ही सिंपल होते हैं, स्टूडेंट को काफी अच्छे समझ में आती है, क्योंकि सबसे पहले आपको सब्जेक्ट यूज करना होता है, देन आप उसमें विल का यूज करते हैं, देन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अगर आपका ऑब्जेक्ट बचता है तो लास्ट में ऑब्जेक्ट का यूज कर देते हैं। पहचानने का तरीका क्या है, आपके सेंटेंस के लास्ट में गा गे गी आएंगे, यानी कि आप फ्यूचर की बात करोगे तो वहां पर विल का यूज करेंगे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। ठीक है, जैसे मैं अभ्यास करूंगी, देखिए लास्ट में हमारा गी आ रहा है ना, यानी कि हमारा सिंपल फ्यूचर का सेंटेंस है, तो मैं अभ्यास करूंगी। अगर इस सेंटेंस को हम बनाने जाए तो हम कैसे बोलेंगे, I will practice. आई हमारा सब्जेक्ट हो गया, मैं मैं के लिए आई लगा दिए, देन विल लगाना था विल लगा दिए। अभ्यास करना यानी कि प्रैक्टिस हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो गया। मैं अभ्यास करूंगी, I will practice. अब हम सेंटेंसेस को फ्रेम करते हैं, वह इंग्लिश सीखेगा, वह इंग्लिश सीखेगा, तो वह हो गया ही, ही के साथ हमें क्या लगाना है, विल। सभी सब्जेक्ट के साथ आपको सिंपली विल का यूज करना है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। सीखना यानी कि लर्न, लर्न और ऑब्जेक्ट यहाँ पे आपका है, ऑब्जेक्ट हो गया इंग्लिश, इंग्लिश सीखेगा यानी कि ऑब्जेक्ट आपका इंग्लिश हो गया। He will learn English, वो इंग्लिश सीखेगा, he will learn English. Next है पापा ऑफिस जाएंगे, पापा ऑफिस जाएंगे तो हमारा सिंपल सेंटेंस बनेगा पापा will go to office. वो हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, टू ऑफिस हमारा ऑब्जेक्ट है। पापा will go to office, पापा ऑफिस जाएंगे। हम फ्यूचर की बात करें, ठीक है, अभी वो काम हुआ नहीं है, आने वाले टाइम में ऐसा कुछ होने वाला है वो हम बता रहे हैं कि हम कल उससे मिलेंगे। अभी हम मिले नहीं है, आने वाला टाइम में हम उससे मिलेंगे, ऐसा हम बोल रहे हैं। तो हम बोलेंगे वी यानी हम, यानी कि वी, वी के साथ क्या लगाएंगे? Will. We will मिलना यानी कि मीट। किससे मिलेंगे? उससे। मान लो किसी आप गर्ल की बात करें तो हर का यूज़ करोगे, और कब मिलोगे? टुमारो, कल मिलोगे, तो आने वाले समय की हम बात करेंगे यानी कि टुमारो का यूज़ करेंगे। तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ? We will meet her tomorrow, हम उससे कल मिलेंगे। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया फ्यूचर में कैसे सेंटेंसेस आते हैं। बिल्कुल सिंपल से इसमें सेंटेंसेस आते हैं। एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, हम उससे बात करेंगे, हम उससे बात करेंगे। इस सेंटेंसेस को आपको फ्रेम करना और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। अब चलिए, ये तो हमें पता चल गया कि will plus verb के फर्स्ट फॉर्म का यूज हम सिंपल फ्यूचर में करते हैं वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ, और इसके हिंदी मीनिंग होते हैं गागेंगे। लेकिन Would प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज कहाँ करते हैं वो अब देख लेते हैं। जब हम फ्यूचर की बात तो करते हैं लेकिन हमारे सेंटेंस में पॉसिबिलिटी होती है। क्या होती है? पॉसिबिलिटी, संभावना होती है किसी चीज की, तो वहां पे हम Would का यूज करते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि हम मॉडल्स का यूज कब करते हैं, जब हम अपने मन की बात बताते हैं, और वो मन की बात जो होती है ना वो हमारी पॉसिबिलिटी पे रहती है। यानी कि जब भी आप किसी सेंटेंस में मॉडल वर्ब का यूज़ करते हैं तो मॉडल वर्ब का यूज़ कर दिए मतलब आपको इस सेंटेंस में पॉसिबिलिटी है। अब पॉसिबिलिटी कितनी है वो आपके मॉडल वर्ब पे डिपेंड करती है। अगर आप मे का यूज़ कर रहे हैं यानी कि पॉसिबिलिटी आपकी 50% की है। अगर कैन का यूज़ करें यानी कि आप किसी की एबिलिटी बता रहे हो, और could का यूज़ हम पॉसिबिलिटी बताने के लिए करते हैं, यानी कि जितने भी मॉडल वर्ब होता है ना सभी का यूज़ हम पॉसिबिलिटी शो करने के लिए करते हैं। तो यहाँ पे आपने Would प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे, इसके भी लास्ट में आपके गा गे गे ही आएंगे, सेंटेंस के लास्ट में गा गे गे ही आएंगे, लेकिन आपके सेंटेंस में पॉसिबिलिटी होगी। Will प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आप कब यूज करोगे? जब आप किसी चीज के फिक्स रहोगे। जैसे हम उससे मिलेंगे, we will meet her, हम उससे मिलेंगे, ये फिक्स है कि आने वाले टाइम में हम उससे मिलेंगे। लेकिन अगर मैं बोलूँ कि हम उससे मिलेंगे लेकिन ये पॉसिबिलिटी है, संभावना है, अब हम उससे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे हमें नहीं पता, हम बस अपने हिसाब से बता रहे हैं और हमारे सेंटेंस में पॉसिबिलिटी है, संभावना है, तो वहाँ पे हम will का यूज़ ना करके Would का यूज़ करेंगे। तो यही आपको डिफरेंस समझना है कि will का यूज़ आप फिक्स टाइम के लिए करोगे, जब आपके सेंटेंस में गागे आएगा, फ्यूचर की बात करोगे, लेकिन आपका फिक्स टाइम होगा, आप किसी चीज़ को लेकर फिक्स हो गए, ठीक है, कि हम उससे मिलेंगे, हम अभ्यास करेंगे, हम घूमने जाएंगे, फिक्स है, डिसाइड है आपका, फिक्स है, वो सब कुछ प्लान फिक्स है, तो वहाँ आप will का यूज़ कर दिए। लेकिन अगर आपको पॉसिबिलिटी है कि हम कल घूमने जाएंगे, अगर आपको पॉसिबिलिटी है कि वह स्कूल जाएगा, तो पॉसिबिलिटी अगर आपके सेंटेंस में रहती है, संभावना रहती है, तो वहाँ पर आपको Would का यूज़ करना होता है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ।
ठीक है, तो चलिए Would के भी यूजेस को कवर करते हैं। Would का यूज हम पॉसिबिलिटी के लिए करते हैं। इसके भी सेंटेंसेस बनाने के स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल होते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट यूज कीजिएगा, then would, then verb का first form and the last आपको ऑब्जेक्ट का यूज करना है। जैसे हम अभ्यास करेंगे, मान लो मैंने आपको इंग्लिश सिखा दिया, अब मैंने आपसे पूछा कि आप अभ्यास करेंगे, तो आप बोलो कि हम अभ्यास करेंगे, लेकिन आप कंफर्म नहीं है कि आप अभ्यास करेंगे। अब आपको टाइम मिलेगा तो ही आप अभ्यास करेंगे। आप अपनी पॉसिबिलिटी, अपनी संभावना बता रहे हो कि हम अभ्यास करेंगे, इसकी संभावना है। अब हम कंफर्म नहीं है, अगर हमें टाइम मिलेगा तो हम प्रैक्टिस करेंगे, टाइम नहीं मिलेगा तो हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे। तो अगर आपके सेंटेंसेस में पॉसिबिलिटी होती है तो वहाँ पे आप Will का यूज़ नहीं करेंगे, फ्यूचर के लिए आप Would का यूज़ करेंगे। तो हम आप अभ्यास करेंगे, you would practice, you would practice, आप अभ्यास करेंगे। मुझे ये पॉसिबिलिटी है कि आप अभ्यास करेंगे, लेकिन मैं कंफर्म नहीं हूँ। नेक्स्ट है, वह अंग्रेजी सीखेगा, वह अंग्रेजी सीखेगा। मैंने उसे तो, मैंने तो 75 डेज english speaking course तो मैंने स्टार्ट कर दिया है और हम लोगों ने डे 1 से डे 24 तक बहुत ही शानदार तरीके से सभी टॉपिक को कवर किया है। लेकिन अब आपको अंग्रेजी सीखना है नहीं सीखना ये तो आपके ऊपर डिपेंड है। अगर आपको सीखना है तो आप 75 डेज english speaking course को ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं ज्वाइन कर सकते, ये आपकी मर्जी है। तो मुझे पॉसिबिलिटी है कि आप अंग्रेजी सीखोगे, मैं कंफर्म नहीं हूँ, मैं आपकी मन की बात तो मैं नहीं जानती, लेकिन मुझे पॉसिबिलिटी है कि वह अंग्रेज, वह इंग्लिश सीखेगा। तो पॉसिबिलिटी है यानी कि Would का यूज़ करेंगे तो हम सेंटेंस को बनाएंगे he Would सीखना यानी कि learn English, he would learn English, वह अंग्रेजी सीखेगा, he would learn English, he would learn English. तो मुझे पॉसिबिलिटी है इसलिए मैंने Would का यूज़ किया। अगर मैं कंफर्म रहती तो हम यहाँ पर Will का यूज़ करते। नेक्स्ट, पापा ऑफिस जाएंगे, ये हमें पॉसिबिलिटी है, स्कूल में है और हम पॉसिबिलिटी के हिसाब से बता रहे कि पापा ऑफिस जाए। अब हमें पक्का यकीन नहीं है कि पापा ऑफिस जाएंगे ही, ठीक है। तो पापा ऑफिस जाएंगे, पापा Would go to office, पापा Would go to office, पापा ऑफिस जाएंगे। हम कल उससे मिलेंगे, ये हमारी पॉसिबिलिटी है। अब हमें नहीं पता कि हमें टाइम मिलेगा या नहीं उससे मिलने का, लेकिन हमें पॉसिबिलिटी है कि हम उससे मिलेंगे। तो हम यानी कि वी, वी के साथ हमें क्या लगाना है, पॉसिबिलिटी है यानी कि Would का यूज़ करेंगे। मिलना यानी कि मीट, और किससे, किसी लड़की की बात करेंगे तो हर का यूज़ करेंगे। Then कब मिलेंगे, टुमारो। हम कल उससे मिलेंगे, ये हमें पॉसिबिलिटी है, ठीक है, कंफर्मेशन नहीं है। नेक्स्ट है, हम उससे बात करेंगे, ये भी आपकी पॉसिबिलिटी है। तो पॉसिबिलिटी के साथ सेंटेंसेस को कैसे फ्रेम करना है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो आपको ये ध्यान रखें कि आप किसी चीज़ को लेकर कंफर्म है यानी कि वहाँ पर Will प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज़ कीजिएगा, लेकिन अगर आपको पॉसिबिलिटी है तो वह Would प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज़ कीजिएगा, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गई। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है will be plus verb में ING। Will be plus verb में आईएनजी कब यूज करते हैं, जब हम कॉन्टिन्यूअस की बात करते हैं, फ्यूचर कंटिन्यू। जब आप किसी चीज़ की कंटिन्यूटी की बात करते हो तो वहाँ पे आपको will be plus verb का वर्ब में आईएनजी यूज़ करना होता है। इसके हिंदी वाले सेंटेंस होते हैं रहा है, रही है, मतलब कोई काम हो रहा है, कंटिन्यू है। ऐसे वाले सेंटेंसेस में हम will be plus verb के फर्स्ट फॉर्म वर्ब में आईएनजी का यूज़ करते हैं और ये हमारे फ्यूचर में कंटिन्यूटी की बात करता है कि वह जा रहा होगा, वह सो रहा होगा, वह खेल रहा होगा आने वाले टाइम में, ठीक है, आने वाले टाइम में ये काम कर रहा होगा, यानी कि उसमें आपको क्या यूज़ करना है, will be plus verb में आईएनजी यूज़ करना है। चलिए इसके सेंटेंसेस को पहले बना के देखते हैं। जैसे will be plus verb में आईएनजी, हमारे सेंटेंस कैसे रहेंगे, हम कल घूमने जा रहे होंगे, हम कल घूमने जा रहे होंगे, हमें हमने पूरा प्लानिंग कर लिया है घूमने का। मान लो हम कल मसूरी घूमने जाने वाले हैं, पूरी प्लानिंग हो गई है। अब मैं अपनी फ्रेंड को बता रही हूँ, हम कल मसूरी घूमने जा रहे होंगे, कल, कल की बात की यानी कि फ्यूचर की बात की तो हम वहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, will be plus verb में आईएनजी यूज़ करेंगे, क्योंकि हम रहे होंगे बोल रहे यानी कि कंटिन्यूटी को शो कर रहे हैं। तो कल यानी कि टुमारो का यूज़ करेंगे, बोलेंगे tomorrow we will going for a walk, tomorrow we will going for a walk, हम कल घूमने जा रहे होंगे। इसी तरह से हम इंग्लिश सीख रहे होंगे, हम इंग्लिश सीख रहे होंगे आने वाले टाइम में, ठीक है, अभी सीखे नहीं है, आने वाले टाइम में हम सीख रहे होंगे तो हम बोलेंगे we will be, will be का यूज़ करेंगे कॉन्टिन्यूटी को शो करने के लिए। We will be सीखना यानी कि लर्न, लर्न में I N G लगा देंगे तो लर्निंग हो जाएगा इंग्लिश। तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ, we will be learning English, हम इंग्लिश सीख रहे होंगे। इसी तरह से राम कल इस वक्त पढ़ रहा होगा, राम कल इस वक्त पढ़ रहा होगा, आने वाले टाइम की हम बात करें, ठीक है, आने वाले टाइम आप फ्यूचर की बात करो तो आप इस सेंटेंस को इस तरह बनाओगे, tomorrow Ram will be studying this time, tomorrow Ram will be studying this time, Ram कल इस वक्त पढ़ रहा होगा। वह स्कूल जा रहा होगा आने वाले टाइम में, कल की हम बात करें कि आने वाले टाइम में वह स्कूल जा रहा होगा तो हम बोलेंगे वह यानी कि ही, ही के साथ क्या लगाएंगे, will be का यूज़ करेंगे, बोलेंगे he will be, जाना यानी कि गो, कहाँ जा रहा होगा, स्कूल जा रहा होगा यानी कि टू स्कूल। तो हमारा हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ, he will be going to school, वह स्कूल जा रहा होगा। तो इस तरह से हम कंटिन्यूटी को शो करते हैं। हम वीडियोस देख रहे होंगे, इस सेंटेंसेस को आपको फ्रेम करना और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो आपको समझ में आ गया। चलिए अब वुड बी की कंफ्यूजन को दूर करते हैं। Would be plus verb में I N G लगा देंगे तो हमारा सेंटेंस ये जो रहेगा ये कंटिन्यूटी को तो शो करेगा, मतलब इसमें कोई काम कंटिन्यू चल रहा होगा, ठीक है, इसमें कोई काम कंटिन्यू चल रहा होगा, इसमें भी सेंटेंसेस रहा होगा, रहे होंगे, ऐसे वाले सेंटेंसेस आएंगे। लेकिन इसमें, इसमें भी आपको पॉसिबिलिटी शो करनी है, यानी कि वुड बी में भी आपको पॉसिबिलिटी शो करनी है, आप पॉसिबिलिटी की बात करोगे। सेंटेंसेस कैसे आएंगे, चलिए सेंटेंसेस के थ्रू समझते हैं। जैसे वुड बी प्लस वर्ब का I N G हम कब यूज़ करेंगे, जैसे अगर आपको बोलना हो तो कल हम घूमने जा रहे होंगे, मान लो आप प्रेजेंट पे हो, आप फ्यूचर की बात कर रहे हो, अब आपकी प्लानिंग हो गई है कि आप कल घूमने जाओगे। मान लो आप प्रेजेंट में हो और फ्यूचर की आप बात कर रहे हो, जैसे कि आप अपनी फ्रेंड को बोल रहे हो कि कल हम घूमने जा रहे होंगे, कल हम इस वक्त घूमने जा रहे होंगे, ऐसे आप बात बोल रहे हो, ठीक है। आपके सेंटेंस में गागे ही आएगा, रहा होगा, रहा होंगे, ऐसे सेंटेंसेस आएंगे, लेकिन इसमें भी आप पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हो कि कल हम घूमने जा रहे होंगे, इसकी पॉसिबिलिटी है, ठीक है, इसकी पॉसिबिलिटी है, तो हम बोलेंगे tomorrow we would be going for a walk, tomorrow we would be going for a walk, कल हम इस, कल हम घूमने जा रहे होंगे। नेक्स्ट है हम इंग्लिश सीख रहे होंगे, मतलब हम, ऐसी पॉसिबिलिटी है कि हम इंग्लिश सीख रहे होंगे, पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं, तो हम बोलेंगे we would be, सीखना यानी कि लर्न, लर्न में I N G लगा देंगे तो लर्निंग हो जाएगा। क्या सीख रहे थे, क्या सीख रहे होंगे, इंग्लिश। तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ, we would be learning English, हम इंग्लिश सीख रहे होंगे। बस आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको ये ध्यान रखना है, अगर आपको किसी चीज़ की कंफर्मेशन है, आप कंफर्म है, तो वहाँ पे आप will be का यूज़ कीजिएगा। लेकिन अगर आपको किसी चीज़ पे डाउट है, आपको पॉसिबिलिटी है किसी चीज़ की, तो वहाँ पे आप would be का यूज़ कीजिएगा, ठीक है। और कॉन्टिन्यूटी की आप बात करोगे, जैसे कि राम कल इस वक्त पढ़ रहा होगा, राम कल इस वक्त पढ़ रहा होगा, जिस वक्त मैं बोल रही हूँ ना, उसकी पॉसिबिलिटी है कि कल वो उस वक्त पढ़ रहा होगा, तो हम बोलेंगे tomorrow Ram would be studying this time, tomorrow Ram would be studying this time. Next है राहुल स्कूल जा रहा होगा, इसकी पॉसिबिलिटी है कि राहुल स्कूल जा रहा होगा, हम बोलेंगे राहुल, राहुल के साथ क्या लगाना है, would be का यूज करना है। राहुल would be जाना यानी कि गोइंग, कहाँ जा रहा होगा, स्कूल यानी कि टू स्कूल। तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ, Rahul would be going to school, Rahul school जा रहा होगा। नेक्स्ट है हम वीडियोस देख रहे होंगे, इस सेंटेंसेस को आपको फ्रेम करना है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो ध्यान रहे कि जब आप किसी चीज़ की पॉसिबिलिटी की बात करोगे तो वहाँ would be के साथ वर्ब में I N G आप लगा दोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं। नेक्स्ट है will have के साथ वर्ब में वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करेंगे। Will have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे, मतलब आप किसी चीज़ के परफेक्टली ख़त्म होने की बात करें, फ्यूचर परफेक्ट की बात कर रहे हैं, चुका होगा, लिया होगा, गया होगा, ऐसे वाले सेंटेंस, ठीक है, कि वह खा चुका होगा, वह खेल चुका होगा, फ्यूचर में ऐसा वो काम कर चुका होगा, ऐसे सेंटेंसेस आएंगे किसमें आपके will have plus verb के थर्ड फॉर्म में। चलिए सेंटेंसेस को बनाते हैं। जैसे हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, हम 2023 तक ग्रेजुएशन खत्म कर चुके होंगे। 2023 के एंड तक हम ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके होंगे। फ्यूचर में, आने वाले फ्यूचर में, आने वाले समय में हम ख़त्म कर चुके होंगे, तो हम बोलेंगे we will have completed graduation by 2023। तो यहाँ पे आपको will have के साथ वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज करना है। We will have completed graduation by 2023, मतलब आने वाले समय में आप कोई काम फिनिश कर चुके होंगे, ऐसे वाले सेंटेंसेस आपको इसमें मिलेंगे।
नेक्स्ट है, वह शाम तक पढ़ लिया होगा। वह शाम तक पढ़ लिया होगा, ऐसा हम सेंटेंस बोल रहे तो वह यानी कि ही। ही के साथ आपको will have plus verb का थर्ड फॉर्म का यूज़ करना है, क्योंकि कोई काम खत्म कर लिया होगा, कर चुका होगा, कर गया होगा, ऐसे सेंटेंसेस आएँगे। He will have पढ़ाई करना यानी कि स्टडी स्टडी का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा? स्टडीड कब तक? शाम तक, यानी कि बाय इवनिंग। तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ? He will have studied by evening, वह शाम तक पढ़ लिया होगा। इसी तरह से वे लोग जा चुके होंगे, आने वाले समय में वे लोग जा चुके होंगे, तो हम बोलेंगे they will have जाना यानी कि गो, गो का थर्ड फॉर्म होगा गॉन। तो हमारा सेंटेंस बन गया they will have gone, वे लोग जा चुके होंगे, they will have gone. Next है राम अपना काम कर चुका होगा। इस सेंटेंसेस को आपको फ्रेम करना और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ही देना है। नेक्स्ट है Would have के साथ वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं, तो इसका क्या मीनिंग होता है? इसका मीनिंग कोई हम फ्यूचर में नहीं लेके जाएंगे, ये हम फ्यूचर की बात नहीं करेंगे, इसमें हम पास्ट की बात करेंगे, ठीक है। कोई काम हो चुका होता, ऐसे वाले सेंटेंस। देख चलिए सेंटेंसेस को देखते हैं। ठीक है, Would have में कैसे सेंटेंसेस आते हैं? मैं घर जा चुका होता, चुका होगा भी आपका आ सकता है, ठीक है, चुका होगा भी आएगा, लेकिन उसके सेंटेंसेस की पॉसिबिलिटी की बात करेंगे, ठीक है। लेकिन Would have में आप पास्ट की भी बात करते हो कि वह घर आ चुका होता, मतलब अभी जो मैं अभी प्रेजेंट में बोल रही हूँ कि वह घर आ चुका होता, पास्ट में वो घर आ चुका होता, लेकिन वो आया नहीं है, लेकिन वो आ चुका होता, ठीक है। पास्ट की आप बात करो, पास्ट की आप बात करो कि वह घर आ चुका होता, वह खा चुका होता, वह पढ़ाई कर चुका होता, पापा टीवी देख चुके होते, तो पास्ट की आप बात करो ना कि पास्ट में कोई काम कर चुका होता, तो पास्ट की बात बताने के लिए आप Would have का यूज करते हो वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ। आप याद रखिएगा, कोई काम आप कंप्लीट की तो बात करो, लेकिन पास्ट की आप बात कर रहे हो, कोई काम कंप्लीट होने की आप बात कर रहे हो, लेकिन पास्ट की बात ही कर रहे हो कि वह खा चुका होता, वह सो चुका होता, वो अपना पढ़ाई कंप्लीट कर चुका होता पास्ट में, तो वहाँ पे आपको Would have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करना है। जैसे मैं घर आ चुका होता, तो इस सेंटेंसेस को हम कैसे बनाएंगे? हम बोलेंगे, हम बोलेंगे I Would have, आना यानी कि कम, कम का थर्ड फॉर्म कम ही रहता है होम। तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ? I would have come home, मैं घर आ चुका होता। अगर इसी तरह से नेक्स्ट बोले विराट कोहली इस वक्त खेल चुका हो, ये प्रेजेंट में आप कोई बात बोल रहे हो और उसमें गा गे आ रहा है, मतलब आप बोल रहे हो कि विराट कोहली इस वक्त खेल चुका होगा। मान लो विराट कोहली का कोई मैच था और आप मैच देखने नहीं गए हो, आप स्कूल गए हो, स्कूल में आप अपने फ्रेंड से बोल रहे हो कि विराट कोहली इस वक्त खेल चुका होगा, मतलब विराट कोहली का खेलने का टाइमिंग अभी चल रहा था, तो विराट कोहली इस वक्त तक खेल चुका होगा। आप आप प्रेजेंट में पास्ट की बात बता रहे हो और इसमें गा की आ रहा। मेरी बातों को ध्यान से समझिए। आप प्रेजेंट में बोल रहे हो ना कि विराट कोहली इस वक्त खेल चुका होगा होगा आपका आ रहा, लेकिन आप पास्ट में वो खेल चुका होगा ना, ऐसे आप सेंटेंसेस बोलना चाहते हो ना, यानी कि इसमें Would have का यूज़ होगा। आप बोलने का सेंस पे डिपेंड करता है। Will will have का यूज़ करें या Would have का यूज़ करें, ये सब आपके बोलने पे डिपेंड करता है। अगर आप बोल ठीक से रहे हो तो आप सेंटेंसेस को पहचानना सीख जाओगे तो आप आसानी से कोई सा भी सेंटेंस बना सकते हो। तो विराट कोहली इस वक्त खेल चुका होगा, प्रेजेंट में आप पास्ट की बात बोल रहे हो, इसमें गागे की आ रहा, यानी कि Would have का यूज़ करेंगे, बोलेंगे Virat Kohli would have played by now, Virat Kohli would have played by now, Virat Virat Kohli इस वक्त तक खेल चुका होगा। मैं दिल्ली के लिए निकल चुका होता, यहाँ पर होता आ रहा है कि मैं दिल्ली के लिए निकल चुका होता, तो ऐसे वाले सेंटेंसेस हम बोलेंगे। आई आई का यूज़ करेंगे, मैं की बात करें, यानी कि I would have निकल जाना, यानी कि लीव, लीव का थर्ड फॉर्म क्या होता है, लेफ्ट होता है, लेफ्ट फॉर दिल्ली, मैं दिल्ली के लिए निकल जाता, I would have left for Delhi, मैं दिल्ली के लिए निकल चुका होता। इसी तरह से बस अब तक निकल चुकी होगी, जिस वक्त आप बोल रहे हो उस वक्त तक तो निकल चुकी होगी, मतलब पास्ट में उसका बस निकल चुकी होगी। ऐसे वाले सेंटेंस आप बोलना चाहते हो तो इस सेंटेंसेस को फ्रेम करना, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो will have, would have आपको समझ में आ गया। चलिए लास्ट को आप कवर करते हैं। नेक्स्ट है will have been. Will have been का यूज हम वर्ब के फोर्थ फॉर्म के साथ करेंगे और कब करेंगे, जब हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूस की बात करेंगे, मतलब परफेक्टली कोई काम खत्म हो चुका है या कंटिन्यू चल रहा है, ऐसे वाले सेंटेंसेस में हम will will have been का यूज़ करते हैं। कोई काम समय से हो रहा होगा, किसी समय से हो रहा होगा, ऐसे वाले सेंटेंसेस आएंगे। चलिए सेंटेंसेस को फ्रेम करके देखते हैं। जैसे मैं सुबह से खेल रहा हूँगा, मैं सुबह से खेल रहा हूँगा, कब से काम हो रहा, सुबह से हो रहा और आने वाले फ्यूचर तक खेल रहा होगा, ऐसा सेंटेंसेस को बता रहे हैं। और इसमें कोई कंटिन्यू चल रहा है, यानी कि वर्ब में I N G लगाएंगे। मैं सुबह से खेल रहा हूँगा, I will have been playing since morning. Since का यूज़ कहाँ करते हैं, जब हम पॉइंट ऑफ टाइम की बात करते हैं, किसी पॉइंट ऑफ टाइम की बात करते हैं तो वहाँ पे हम सिंस का यूज़ करते हैं, ठीक है। पॉइंट ऑफ टाइम के लिए सिंस का यूज़ करेंगे, लेकिन किसी टाइम ड्यूरेशन की बात करेंगे, मतलब फिक्स टाइम आपको नहीं पता है, फिक्स टाइम आपको नहीं पता है, टाइम ड्यूरेशन की बात करोगे तो वहाँ फोर का यूज़ होगा, ठीक है, आप याद रखिएगा। जैसे कि नेक्स्ट सेंटेंस में देखते हैं, वह दो घंटे से पढ़ रही होगी। दो घंटे पहले कितने बज रहे थे आपको पता है? दो बज रहे थे, चार बज रहे थे, सात बज रहे थे, दस बज रहे थे। दो घंटे पहले कितने बज रहे थे फिक्स टाइम हमें नहीं पता है, यानी कि फोर का यूज होगा। तो हम इस सेंटेंस को बनाएंगे, हम बोलेंगे he will have been पढ़ना यानी कि स्टडी, स्टडी में I N G लगा देंगे तो क्या हो जाएगा? स्टडिंग। कब से? दो घंटे से, यानी कि फोर टू आवर्स। तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ? He will have been studying for two hours, वह दो घंटे से पढ़ रही होगी। नेक्स्ट, वह 2015 से इंग्लिश सीख रहा होगा। तो यहाँ पे आपको पॉइंट ऑफ टाइम बता दिया ना, कब से इंग्लिश सीख रहा होगा? 2015 से। तो फिक्स आपको पता है ना, पॉइंट ऑफ टाइम आपको पता है कि 2015 से ही सीख रहा है, ना आगे ना पीछे। 2015 ही आपका पॉइंट ऑफ टाइम है, यानी कि सिंस का यूज करेंगे। हम बोलेंगे he will have been, सीखना यानी कि लर्न, लर्न में I N G लगा देंगे तो हो जाएगा लर्निंग। क्या सीख रहा था? इंग्लिश हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। उसके बाद fix of time, fix time आपको पता है, तो सिंस 2015 का यूज करेंगे। हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ? He will have been learning English since 2015। Next, आप पाँच दिन से किताब लिख रहे होंगे, यहाँ पर आपको क्या लगाना है, सिंस लगाना है या फोर लगाना है, ये आपको पहचानना है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट है would have been plus verb में I N G. इसमें कोई काम फ्यूचर में नहीं हो रहा होगा, किसी समय से तो चल रहा होगा, ऐसे सेंटेंसेस आएंगे। किसी समय से हो रहा होता, किसी समय से कोई काम हो रहा होता, उसमें हम क्या लगाएंगे? Would have been का यूज करेंगे वर्ब के फोर्थ फॉर्म के साथ, क्योंकि यहाँ भी आप कंटिन्यूटी को ही शो करोगे, लेकिन कोई समय से हो रहा होता, ऐसा होगा नहीं, हो रहा होता आएगा। ठीक है, चलिए सेंटेंसेस को देखते हैं। हमारे सेंटेंस आएंगे, मैं सुबह से खेल रहा होता, मैं सुबह से खेल रहा होता, होगा नहीं बोल रहे हम, होता बोल रहे हैं, ठीक है। मैं सुबह से खेल रहा होता तो हम बोलेंगे I would have been playing since morning, I would have been playing since morning, मैं सुबह से खेल रहा होता। इसी तरह से वह दो घंटे से पढ़ रही होती, वह दो घंटे से पढ़ रही होती, हम बोलते he would have been, would have been का यूज करेंगे, he would have been studying, क्या पढ़ना यानी कि स्टडिंग दो घंटा यानी कि फोर टू आवर्स। तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ? He would have been studying for two hours, वह दो घंटे से पढ़ रही होती। नेक्स्ट, वह 2015 से इंग्लिश सीख रहा होता, वह 2015 से इंग्लिश सीख रहा होता, तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम होगा? हम बोलेंगे he would have been, सीखना यानी कि लर्न, लर्न में I N G लगा देंगे तो लर्निंग हो जाएगा। क्या सीख रहा होता है? इंग्लिश, तो इंग्लिश हमारा ऑब्जेक्ट हो जाएगा। कब से? 2015 से, यानी कि पॉइंट ऑफ टाइम आपको पता है सिंस 2015। तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हुआ? He would have been learning English since 2015। Next, आप पाँच दिन से किताब लिख रहे होंगे, इस सेंटेंसेस को फ्रेम करके इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। इसी के साथ हम लोगों ने सभी को देख लिया कि विल कहाँ यूज़ किया जाता है, वुड कहाँ यूज़ किया जाता है। तो अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा कि विल कहाँ यूज़ करें, वुड कहाँ यूज़ करें। I hope आपको सारे सेंटेंसेस समझ में आएंगे। जो जो मैंने आपको होमवर्क दिया उसे ज़रूर सॉल्व कीजिएगा, इससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर भी हो जाएंगे।
आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बताना बिल्कुल भी ना भूलें। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। गाइस अगर आपको इसी तरह से पास्ट टेंस पर वीडियो चाहिए तो आप लेफ्ट साइड क्लिक करके आप हमारे पास्ट टेंस वाली वीडियोस को विजिट कर सकते हैं। राइट साइड क्लिक करके आप हमारे playlist में जाकर जिस टॉपिक पे वीडियो आपको चाहिए वो टॉपिक वाली वीडियोस को विजिट कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को प्रेस कीजिए, then all notification ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि जब भी मैं सात बजे वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।